कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह ने विधायकों के साथ कांग्रेस छोड़ भाजपा में शामिल होने पर केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया पर हमला करते हुए उन्हें गद्दार बताया था। सिंधिया द्वारा दिग्विजय के गृहनगर राघोगढ़ में शनिवार को पहली बार सार्वजनिक सभा करने के कुछ ही घंटों बाद उन्होंने ये टिप्पणी की, जिसके बाद सिंधिया ने भी उन्हें करारा जवाब दिया है। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा, मैं उस स्तर तक नहीं गिरना चाहता। ये वो लोग हैं जिन्होंने ओसामा को ओसामा जी कहा और कहा कि वे सत्ता में आने पर धारा 370 को बहाल करेंगे। ऐसे में जनता तय करेगी कि कौन देशद्रोही है, कौन नहीं। कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह ने कहा था कि सिंधिया महाराज ने कांग्रेस का पूरा फायदा उठाया और फिर भाजपा में शामिल हो गए। देशद्रोही को इतिहास कभी नहीं भूल सकता। सिंधिया महाराज ने कांग्रेस के साथ विश्वासघात नहीं किया होता तो कमलनाथ जी की सरकार बरकरार रहती। राघोगढ़ में सिंधिया की इस सार्वजनिक सभा में अपने पूरे भाषण के दौरान एक बार भी दिग्विजय का नाम लिए बगैर उन पर निशाना साधा गया था। इस सभा में दिवंगत पूर्व विधायक मूल सिंह के पुत्र एवं कांग्रेस नेता हितेंद्र सिंह ने अपने हजारों साथियों के साथ भाजपा की सदस्यता ग्रहण की थी। दिग्विजय सिंह ने शनिवार को गुना जिले के मधुसूदनगढ़ इलाके के रघुनाथ गांव और विदिशा जिले के मुंडेला गांव में सभाओं को संबोधित करते हुए कहा, मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार तो बन गई थी, सिंधिया जी चले गए छोड़कर, जो 25-25 करोड़ रुपए ले गए एक एक विधायक का। अरे कांग्रेस के साथ गद्दारी कर गए, इसका मैं क्या करूं? किसने सोचा था, जनता ने तो कांग्रेस की सरकार बनवा दी थी। उन्होंने कहा कि इतिहास इस बात का साक्षी है, एक व्यक्ति गद्दारी करता है तो उसकी पीढ़ी दर पीढ़ी गद्दारी पे गद्दारी करती है। मध्य प्रदेश भाजपा प्रवक्ता व सिंधिया के कट्टर समर्थक पंकज चतुर्वेदी ने कहा, आज दिग्विजय को सिंधिया में तमाम प्रकार की बुराइयां एवं दोष नजर आते हैं। जब सिंधिया कांग्रेस पार्टी में थे तब वे उनके आगे पीछे घुमा करते थे और उनकी तारीफें किया करते थे। मुझे दिग्विजय की सोच पर तरस आता है। दिग्विजय जी, गद्दारी तो आपने एवं कमलनाथ ने की है। उन्होंने कहा, धोखा उसे कहते हैं जिसे आपने एवं कमलनाथ ने दिया है। गद्दारी उसको कहते हैं जो आपने एवं कमलनाथ ने की है और इसका नतीजा आपको पिछले साल वे प्रदेश की 28 विधानसभा उपचुनाव में मिला। ऐसे में दोस्तों आपका क्या कहना है, कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताइएगा। धन्यवाद।